Hi friend, I.D.Sir.Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग विद्युत यंत्र के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, इसमें पहला क्वेश्चन है, विद्युत जनरेटर में विद्युत उत्पन्न करने हेतु चालक को क्षेत्र में घुमाने के लिए ऊर्जा प्रयुक्त होती है। तो देखिए, विद्युत जनरेटर में क्या होता है, किसमें घुमाया जाता है, चालक को किसमें घुमाया जाता है, चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है। किसमें घुमाया जाता है, चुंबकीय क्षेत्र में। तो यहाँ क्या आएगा, चुंबकीय आएगा। देखिए, चुंबकीय इसमें है, चुंबकीय इसमें, यानी ये दोनों ऑप्शन नहीं होगा। घुमाने के लिए ऊर्जा प्रयुक्त होती है, और जब हम उसको रोटर को घुमाते हैं, उसके शाफ्ट को घुमाते हैं, तो उसमें कौन सी ऊर्जा होती है, यांत्रिक ऊर्जा होती है। कौन सी होती है, यांत्रिक ऊर्जा होती है। यहाँ पर देखिए विद्युत है, यहाँ पे यांत्रिक है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। ये भी ध्यान रखना है। देखिए, जब भी जनरेटर को हम घुमाते हैं तो उसमें क्या, जनरेटर को जब घुमाते हैं यानी हम काम करते हैं तो उसको यांत्रिक ऊर्जा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, यांत्रिक ऊर्जा। उसके बाद जब उससे विद्युत बनता है तो उसको क्या बोलते हैं, विद्युत ऊर्जा बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं उसको, विद्युत ऊर्जा बोलते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए, जनरेटर को ही डायनेमो बोला जाता है। ये क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। किसमें करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। और ये फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम पे कौन काम करता है, तो जनरेटर करता है। जस्ट इसका उल्टा क्या होता है, मोटर होता है। ये भी ध्यान रखना है। मोटर क्या होता है, इसका जस्ट उल्टा होता है। मोटर क्या करता है, मोटर में देखे होंगे पहले हम उसको लाइन देते हैं। ठीक है, मोटर में हम सबसे पहले क्या देते हैं, लाइट देते हैं, जिसके बाद हमारा मोटर पानी देने लगता है। तो इसमें कहेंगे विद्युत, विद्युत ऊर्जा किसमें बदलता है, यांत्रिक ऊर्जा में। किसमें बदलता है, यांत्रिक ऊर्जा में। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत धारा के तापीय प्रभाव पर आधारित नहीं है। ये तापीय प्रभाव पर आधारित नहीं है, विद्युत केतली, विद्युत बल्ब, ओवन, विद्युत जनित। तो जो विद्युत जनित है, जनित मतलब वही जनरेटर। ठीक है, क्या कर रहा है, ये जनरेटर ही, जनित्र को ही जनरेटर बोला जाता है या डायनेमो बोला जाता है। ठीक है, तीनों नाम एक ही है। तो ये जो है ये धारा के तापीय प्रभाव पर आधारित नहीं होता है। क्या होता है, धारा के तापीय प्रभाव पर आधारित नहीं होता है। ठीक है, क्या होता है, ये धारा के तापीय प्रभाव पर आधारित नहीं होता। तो किस पे आधारित होता है, ये भी आपको जानना जरूरी है। ये विद्युत चुंबकीय प्रेरक के सिद्धांत पर काम करता है। किस पे करता है, ये विद्युत चुंबकीय, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे काम करता है। ध्यान रखना, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे काम करता है। ठीक है, कौन, जनित्र। और ये पूछेगा फ्लेमिंग के किस हाथ पे काम करता है, तो ध्यान रखना दाएं हाथ पे। ठीक है, देखिए जनरेटर स्टार्ट करते हैं तो हैंडल कैसे मारते हैं, दाएं हाथ से लोग हैंडल मारते हैं, तो ऐसे भी याद कर सकते हैं कि ये किस पे करता है, दाएं हाथ के नियम पे काम करता है। अगर मोटर का पूछेगा तो बाएं हाथ के नियम पे काम करता है। अगला क्वेश्चन है कि बल्ब का फिलामेंट, ठीक है, बल्ब का फिलामेंट गलनांक वाली धातु से बना होता है। तो सबसे पहले आपको ये जानना है कि देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो बल्ब का फिलामेंट होता है किसका बना होता है, वो टंगस्टन का बना होता है। किसका बना होता है? वो टंगस्टन का बना होता है। तो पहले तो ये क्वेश्चन ये आपको ध्यान रखना है कि जो विद्युत बल्ब का फिलामेंट होता है किसका बना होता है, टंगस्टन का बना होता है। किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। और टंगस्टन का गलनांक क्या होता है? उच्च होता है। तो यहाँ क्या भरा जाएगा? उच्च भरा जाएगा। क्या भरा जाएगा? उच्च, उच्च गलनांक हो जाएगा। वाली धातु से बना होता है। अब उच्च गलनांक है तो प्रबल, भाई दुर्बल धातु तो होगा नहीं, वो क्या होगा? प्रबल धातु होगा। यहाँ क्या भरा जाएगा? प्रबल भर दिया जाएगा। क्या भरा जाएगा? प्रबल। तो बल्ब का फिलामेंट उच्च गलनांक और प्रबल धातु से बना होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? ए वाला सही हो जाएगा। अगर पूछे फिलामेंट किसका बना होता है तो टंगस्टन का बना होता है। अगला क्वेश्चन है कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण को कहा जाता है। ठीक है, अब ध्यान से आपको समझना, इसमें कहा है कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, अब देखिए प्रतिरोध क्या करता है, धारा के मार्ग में अवरोध उत्पन्न करता है। क्या करता है? धारा के मार्ग में अवरोध उत्पन्न करता है वो प्रतिरोध, उससे क्या कहते हैं? प्रतिरोध कहते हैं। अब देखिए वोल्ट मीटर से विभवांतर को मापा जाता है, ठीक है, और मीटर से धारा को मापा जाता है। अब देखिए तीनों तो वोल्ट मीटर से विभवांतर मापा जाता है, मीटर से धारा मापा जाता है, प्रतिरोध धारा के मार्ग में अवरोध उत्पन्न करता है। तो ये तीनों किसी कोई परिवर्तन नहीं करते हैं, तो इसका क्या हो जाएगा? वोल्टेज सेल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Voltage cell. वोल्टेज सेल क्या करता है? रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। क्या करता है? रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत मोटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है या ऊर्जा को ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो अभी बताएं, देखिए विद्युत यहाँ पर मोटर दिया है, देखिए अभी बताएं जनरेटर पूछेगा तो दाएं हाथ हो जाएगा, अब मोटर पूछेगा तो बाएं हाथ हो जाएगा। तो देखिए दाएं वाला वैसे काट दीजिएगा, ठीक है, मोटर कहाँ है तो दाएं वाला ऐसे कट जाएगा, बाएं हाथ के नियम पर काम करता है, ठीक है। और मोटर किस, ये देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम पर, ठीक है। और यह क्या करता है, कौन सी ऊर्जा को परिवर्तित करता है, तो बताएं मोटर में पहले क्या दिया जाता है, लाइट दिया जाता है तभी तो हमारा मोटर चलता है। तो विद्युत ऊर्जा को, ठीक है, ये क्या करता है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। किस में करता है? यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो ध्यान रखना, यह ऊर्जा को ऊर्जा में परिवर्तित करता है, यह विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। अब यहीं पर अगर यहाँ पर मोटर ना देके क्या दिया होता, जनरेटर दिया होता, तो दाएं हाथ के नियम पे हो जाता, और ये क्या करता, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा वाला परिवर्तित करता। ठीक है, क्या करता जनरेटर, क्या करता है, यांत्रिक को विद्युत में परिवर्तित करता है। अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिए, क्योंकि लाइक, लाइक करना और कमेंट करना फ्री कॉस्ट होता है। ठीक है, देखिए कह रहे विद्युत मोटर में दिक परिवर्तक यानी कम्यूटेटर और बैटरी के टर्मिनलों के बीच संपर्क के रूप में क्या काम करता है। अच्छा देखिए, आप अगर मोटर देखेंगे तो आप कक्षा दस का साइंस उठा के देखिएगा, उसमें आपको ये जब फिगर दिखाई देगा तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो इसके बीच जो होता है क्या होता है, कार्बन ब्रश होता है। क्या होता है, कार्बन ब्रश होता है। विद्युत मोटर में कम्यूटेटर और बैटरी के टर्मिनलों के बीच संपर्क के रूप में क्या करता है, कार्बन ब्रश काम करता है। क्या करता है, कार्बन ब्रश काम करता है। अगला क्वेश्चन है कि घरों और उद्योगों में उपयोग होने वाले अत्यधिक परिमाण की विद्युत धाराएं उत्पन्न करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। तो विद्युत धाराएं उत्पन्न करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, विद्युत जनित का प्रयोग किया जाता है। किसका किया जाता है, विद्युत जनित का। देखिए यही क्या करता है, विद्युत धारा का उत्पन्न करता है, यानी विद्युत को उत्पन्न करता है। देखिए मोटर तो विद्युत नहीं उत्पन्न करता, मोटर को विद्युत दिया जाता है। ठीक है, केतली को भी विद्युत दिया जाता है, विद्युत टोस्टर को भी क्या किया जाता है, विद्युत दिया जाता है। उत्पन्न कौन करता है, विद्युत जनित, यानी जिसको क्या बोला जाता है, जनरेटर बोला जाता है या डायनेमो बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस सुरक्षा उपकरण का कार्य सिद्धांत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित है। तो धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर किसका आधारित है, देखिए इसके पहले अगर वीडियो देखे होंगे तो ये क्वेश्चन पहले भी पढ़ चुके होंगे। ठीक है, ये फ्यूज है, इसका क्या है, फ्यूज है। देखिए ये, ये विद्युत चैप्टर का ये छठवां वीडियो है। ठीक है, इसके पहले पांच वीडियो अपलोड कर दिया गया, यदि वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट से वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। और साथ साथ आपका रसायन विज्ञान भी चल रहा है, जिसमें हम आवर्त सारणी को पूरा कंप्लीट कर दिए हैं, प्ले लिस्ट से वो भी वीडियो देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि यान देखिए यहाँ पर दिया है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो यांत्रिक को विद्युत में कौन करता है, तो जनरेटर करता है, जिसको क्या बोलते हैं, डायनेमो बोलते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, सी वाला सही हो जाएगा। देखिए चाहे डायनेमो कहे, चाहे जनरेटर कहे, चाहे जनित्र कहे, बात एक ही है। यांत्रिक ऊर्जा को किसमें परिवर्तित करता है, विद्युत ऊर्जा में। अगला क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन है, देखिए घुमा के पूछा है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला कौन सा है, विद्युत डायनेमो है। कौन सा, विद्युत डायनेमो। देखिए क्वेश्चन सेम है, अब यहाँ पे अलग अलग पूछा है। देखिए RRB GROUP D में पूछा है और यहाँ पर भी देखिए RRB GROUP D में पूछा, अलग अलग डेट में। इधर देखिए छब्बीस नौ में पूछा है और इधर छब्बीस आठ में पूछा है। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक हीटर के निर्माण के लिए नाइक्रोम का उपयोग क्यों किया जाता है। तो नाइक्रोम का उपयोग क्यों किया जाता है ये आपको बताना है। देखिए नाइक्रोम का उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि इसकी जो प्रतिरोधकता होती है क्या होती है, उच्च होती है, और गलनांक भी क्या होता है, उच्च होता है। ध्यान रखिएगा, इसकी प्रतिरोधकता भी क्या होती है, उच्च होती है, और गलनांक भी क्या होता है, उच्च होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत मोटर में विद्युत मोटर में रूपांतरण होता है। तो विद्युत मोटर में क्या होता है, पहले हम लाइट देते हैं फिर हमारा मोटर चलता है। तो विद्युत मोटर में क्या होता है, विद्युत ऊर्जा किसमें परिवर्तित होती है। अब देखिए यहाँ पर विद्युत ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। किसमें? विद्युत ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? इसका ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका? ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका? ए वाला सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, विद्युत मोटर एक ऐसा उपकरण है जो परिवर्तित करता है। देखिए फिर वही क्वेश्चन आ गया है कि विद्युत मोटर एक ऐसा उपकरण है जो परिवर्तित करता है। तो क्या करता है? विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अगला क्वेश्चन है कि दिक् परिवर्तित कम्यूटेटर का उपयोग की कुंडली में धारा की दिशा बदलने के लिए किया जाता है। तो ये भी ध्यान रखना, केवल डीसी, ठीक है, डीसी मोटर और डीसी जनरेटर दोनों ध्यान रखना है। डीसी मोटर और डीसी जनरेटर दोनों में किया जाता है किसका? कम्यूटेटर का उपयोग कुंडली में धारा की दिशा बदलने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत मोटर का कौन सा भाग उसमें प्रवाहित धारा के प्रवाह की दिशा को उलट देता है। ठीक है, इसमें क्वेश्चन ध्यान से आपको पढ़ना है। विद्युत मोटर का कौन सा भाग उसमें प्रवाहित धारा के प्रवाह की दिशा को उलट देता है? कौन उलट देता है? विभक्त वलय। क्या करता है ये विभक्त वलय जो है ये धारा की दिशा को उलट देता है। आप विद्युत मोटर का जब फिगर देखेंगे तो उसमें आप डिटेल में जब पढ़ेंगे तो वहाँ आपको समझ में आएगा एक विभक्त विभक्त वलय लगा होता है जो क्या करता है, धारा की दिशा को परिवर्तित करता रहता है। अगला क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रिक जनरेटर का वह उपकरण है, इलेक्ट्रिक जनरेटर वह उपकरण है जो परिवर्तित करता है। तो क्या करता है? देखिए जनरेटर की बात कर रहा है तो जनरेटर क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? ए वाला सही हो जाएगा। दोस्तों लाइक आप लोग बहुत कम करते हैं, लाइक जरूर कर दीजिए क्योंकि फ्री कॉस्ट होता है। ठीक है, आपके लाइक करने से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत गीजर में ऊर्जा ऊर्जा में रूपांतरित होती है। आपको बताना है विद्युत गीजर में। अब देखिए गीजर है तो गीजर पानी को गर्म करता है, तो हम उसमें सबसे पहले क्या देते हैं? विद्युत देते हैं। ठीक है, गीजर में हम क्या करते हैं? पहले लाइट देते हैं, यानी उसमें विद्युत देते हैं, फिर वो क्या होता है? गर्म होता है तो उसमें उष्मा मिलता है। क्या मिलता है? उष्मा मिलता है। तो विद्युत को उष्मा में बदलता है। ठीक है, तो यानी विद्युत ऊर्जा को उष्मीय ऊर्जा में बदलता है कौन? आपका गीजर। अब देखिए विद्युत को चुंबकीय में, भाई गीजर तो चुंबक में बदलता नहीं है, विद्युत में पहले दिया जाता है, प्रकाश में बदलता नहीं है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। ऐसे भी आप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गैल्वेनोमीटर परिपथ में संयोजित होने पर की उपस्थिति का संसूचन करता है? तो गैल्वेनोमीटर किसका करता है? धारा का। ध्यान दीजिएगा, गैल्वेनोमीटर सिर्फ ये बताता है कि परिपथ में धारा जा रहा कि नहीं जा रहा। धारा को मापने के लिए अमीटर का प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखिएगा कि धारा को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? अमीटर का प्रयोग किया जाता है। गैल्वेनोमीटर सिर्फ ये बताता है कि परिपथ में धारा जा रहा है या नहीं जा रहा है, सिर्फ इसकी सूचना देता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस उपकरण में विद्युत मोटर प्रयुक्त नहीं होता? तो देखिए आपको बताना इसमें विद्युत मोटर प्रयुक्त नहीं होता। तो इसमें किसमें नहीं होता? देखिए कंप्यूटर में भी होता है, विद्युत पंखा में भी होता है और विद्युत मिक्सर में भी होता है, लेकिन गैल्वेनोमीटर में ये मोटर नहीं लगा होता। ध्यान रखें गैल्वेनोमीटर में मोटर नहीं लगा होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से निम्न में से कौन सा उपकरण परिपथ में विद्युत धारा का पता लगाता है? तो विद्युत धारा का पता कौन सा लगाता है? अभी बताए हैं गैल्वेनोमीटर। ठीक है, गैल्वेनोमीटर क्या करता है? ये विद्युत धारा का पता लगाता है और अमीटर द्वारा क्या होता है? विद्युत धारा को नापा जाता है। ध्यान रखिएगा, अमीटर द्वारा विद्युत धारा को नापा जाता है। ठीक है, और इसके बाद देखिए यहाँ पर वोल्ट मीटर दिया है, क्या दिया है? वोल्ट मीटर। तो ये क्या करता है? वोल्ट मीटर विभवांतर को मापता है। क्या करता है? विभवांतर को मापता है। इसके बाद देखो इलेक्ट्रोमीटर है, इलेक्ट्रोमीटर ये क्या नापता है? आवेश को मापता है, यानी विद्युत आवेश को मापता है। ठीक है, विद्युत आवेश को कौन मापता है? विद्युत आवेश को कौन मापता है? इलेक्ट्रोमीटर मापता है। मीटर धारा को मापता है। परिपथ में धारा का पता गैल्वेनोमीटर से लगाया जाता है, वोल्ट मीटर द्वारा विभवांतर को नापा जाता है। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है? अब रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में तो डायनेमो तो करेगा नहीं, डायनेमो का दूसरा नाम जनरेटर ये भी करेगा नहीं। ठीक है, और जैसे इसका उल्टा मोटर है तो ये भी करेगा नहीं, तो बचेगा कौन सा? बैटरी। बैटरी क्या होता है? रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए वही क्वेश्चन घुमा के पूछा है कि जनरेटर वह उपकरण है, तो जनरेटर क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? ये वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए फिर वही क्वेश्चन है कि एक जनरेटर रूपांतरित करता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में करता है। क्या करता है? ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में करता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत चुम्बकीय प्रेरण की घटना पर आधारित है? आपको बताना है इस कौन सी उपकरण विद्युत चुम्बकीय प्रेरण की घटना पर आधारित। अभी इसके पहले ही बताए थे कि विद्युत चुम्बकीय प्रेरण की घटना पर कौन सा आधारित था? जनरेटर है। कौन सा आधारित है? जनरेटर है। ध्यान रखना है कि कौन सा है? जनरेटर है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन कई बार ऐसे घुमा के भी पूछता है कि जनरेटर किसके सिद्धांत पे काम करता है, तो जनरेटर किसके सिद्धांत पे काम करता है आपको ये ध्यान रखना है। ये विद्युत चुम्बकीय प्रेरक के सिद्धांत पे काम करता है। किसके? विद्युत चुम्बकीय प्रेरण सिद्धांत के काम करता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, कि यांत्रिक ऊर्जा को, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत में कौन करता है? डायनेमो करता है। कौन करता है? डायनेमो करता है। यार जनरेटर जिसका दूसरा नाम है, तो कौन सा हो जाएगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? सी वाला सही हो जाएगा। अगर यहीं पे मोटर की बात किया होता तो जस्ट इसका उल्टा हो जाता है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। क्या करता है? विद्युत विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित कौन करता है? विद्युत मोटर करता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर जैसे फोटो सेल है, क्या है? फोटो सेल ये क्या करता है? प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। ठीक है, अब बैटरी क्या करता है? बैटरी क्या करता है? अभी बैटरी के बारे में पढ़े हैं, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अगला क्वेश्चन है, देखिए बिजली की मोटर, मोटर क्या करता है? अब देखिए यहाँ पर मोटर पूछ लिया है, ठीक है, तो मोटर क्या करता है? विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा घटक विद्युत आवेश की आवेश के रूप में ऊर्जा का भंडारण संग्रहण करता है? आपको बताना इसमें से कौन सा घटक है विद्युत आवेश के आवेश के रूप में ऊर्जा का भंडारण या संग्रहण करता है। कौन करता है? संधारित करता है। कौन करता है? संधारित करता है। कौन करता है? संधारित करता है, जिसको क्या बोलते हैं? कैपेसिटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कैपेसिटर बोलते हैं, जो विद्युत आवेश के रूप में ऊर्जा संग्रहित करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि देखिए द्वारा एसी को डीसी में बदला जाता है। देखिए कई बार क्वेश्चन पूछा है, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एसी को डीसी में बदलने के लिए, एसी को डीसी में बदलने के लिए रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, रेक्टिफायर क्या करता है? एसी को डीसी में बदल देता है। देखिए जैसे आपका मोबाइल चार्जर जो होता है, चार्जर जो होता है, अब देखिए चार्जर जो हमारे घर में लाइन आता है वो कैसा लाइट आता है? एसी आता है। अब देखिए जो मोबाइल में जो लाइट जाता है वो डीसी जाता है। तो जो चार्जर होता है ये क्या करता है? एसी को, इसमें इस चार्जर में रेक्टिफायर लगा होता है, ये एसी को डीसी में बदल देता है। क्या बदल देता है? डीसी में बदल देता है। अब आपको कमेंट करके बताना है डीसी को एसी में कौन सा बदलता है, कमेंट करके बताना है डीसी को एसी में कौन बदलता है, ये कमेंट करके आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में, देखिए प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा, प्रत्यावर्ती धारा को क्या बोलते हैं? एसी बोलते हैं। प्रत्यावर्ती धारा को क्या बोलते हैं? एसी बोलते हैं। दिष्ट धारा को क्या बोलते हैं? डीसी बोलते हैं। तो वही क्वेश्चन हो गया, एसी को डीसी में बदलने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ठीक है, तो एसी को डीसी में बदलने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? दिष्टकारी, यानी इसी को रेक्टिफायर बोला जाता है। क्या बोला जाता है? इसी को रेक्टिफायर बोला जाता है। इसको हिंदी में बोलते हैं दिष्टकारी। तो ध्यान रख लीजिएगा, रेक्टिफायर या दिष्टकारी एक ही है, क्या करता है? एसी को डीसी में बदलता है। अगला क्वेश्चन है, कि विद्युत धारा के मापन हेतु निम्न में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? विद्युत धारा के, अब यहाँ पर मापने की बात किया है तो किसका प्रयोग किया जाता है? एमीटर का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? अब देखिए यहाँ पर गैल्वेनोमीटर मत कीजिएगा, ये विद्युत धारा का पता लगाने को होता है तो उसमें गैल्वेनोमीटर होता है, लेकिन यहाँ कह रहा है मापने हेतु तो एमीटर का हो जाएगा। ठीक है, वोल्ट मीटर द्वारा हम विभव को मापते हैं, ठीक है, और गैल्वेनोमीटर द्वारा विद्युत धारा का पता लगाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत धारा मापने के लिए, यहाँ पर भी देखिए मापने के लिए कह दिया है, तो मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? एमीटर का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? एमीटर का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा विद्युत धारा के ताप प्रभाव पर आधारित है? विद्युत धारा के ताप प्रभाव पर कौन सा आधारित है ये आपको बताना है। तो कौन सा आधारित है? विद्युत हीटर। ठीक है, विद्युत हीटर जो है ये विद्युत धारा के ताप प्रभाव पर आधारित है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आधुनिक विद्युत जनरेटर सिद्धांत पर काम करता है। तो अभी बता इसके बारे में पढ़ ही चुके हैं कि जो जनरेटर होता है वो किसके सिद्धांत पे काम करता है, तो विद्युत चुम्बकीय प्रेरण सिद्धांत पे काम करता है। किसके? विद्युत चुम्बकीय प्रेरण सिद्धांत पे काम करता है। कौन? जनरेटर काम करता है। अगला क्वेश्चन है जनित्र के संबंध में निम्न से कौन सा कथन सत्य है? आपको बताना है जनित्र के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। तो जनित्र मतलब क्या होगा? जनरेटर हो गया। ये क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। यही क्या हो जाएगा? सत्य हो जाएगा। यही क्या हो जाएगा? सत्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इलेक्ट्रिक मोटर एक उपकरण है जो विद्युत ऊर्जा में को परिवर्तित करता है। तो इलेक्ट्रिक मोटर जो है क्या करता है? विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? ए वाला सही होगा। कौन सा होगा? ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत मोटर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? इसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें पूछा है कि कौन सा गलत है, तो कौन सा गलत है? देखिए विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ये तो सही हो जाए। ये क्या है? सही दिया है। दिष्ट धारा और सार्वत्रिक विद्युत मोटर में विद्युत मोटर के प्रकार हैं, ये भी सही हो जाएगा। विद्युत मोटर केवल दिष्ट धारा द्वारा संचालित होता है, केवल डीसी द्वारा संचालित होता है, ये गलत है। जो विद्युत मोटर होता है एसी डीसी दोनों द्वारा संचालित हो जाएगा। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन यही क्या है? गलत दिया है, सी वाला गलत दिया है, बाकी डी वाला भी क्या है? सही है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत प्रवाह के तापन पर आधारित नहीं है? तो विद्युत प्रवाह के तापन प्रभाव पर आधारित नहीं है। अब इसमें बताना है तापन प्रभाव पर आधारित नहीं है, तो कौन सा नहीं अधिक? देखिए इलेक्ट्रिक जो बल्ब होता है जिसको फिलामेंट के साथ, ठीक है, ये क्या होता है? इस पर आधारित होता है। इलेक्ट्रिक हीटर भी होता है, इस पर आधारित होता है। इलेक्ट्रिक आयरन भी होता है, इस पर आधारित होता है। अब एक ही बचा माइक्रोवेव, ये नहीं होता। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन का उदाहरण है? तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? यहाँ मोटर करता है, ठीक है। कौन सा करता है? मोटर करता है। यहाँ पर देखिए विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में तो मोटर करता है, तो टेलीविजन तो करेगा नहीं, टॉर्च तो करेगा नहीं, स्त्री तो करेगा नहीं। अब विद्युत पंखा में लगा होता है, ठीक है, विद्युत पंखा मोटर लगा होता है, तो यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा? ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका? ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प विद्युत धारा के तापन प्रभाव का उदाहरण नहीं है? विद्युत धारा के तापन प्रभाव यानी जिससे ताप ना निकले, नहीं आधारित है। देखिए केतली में भी निकलता है, स्त्री में भी निकलता है और बल्ब में भी निकलता है, लेकिन पंखे की कार्यशीलता में नहीं होता। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के व्यवहारिक अनुप्रयोगों पर आधारित नहीं है, तो कौन सा नहीं हो जाएगा? देखिए जहाँ पर भी आपको मोटर जनरेटर मिले वो तापीय प्रभाव पर आधारित नहीं होते हैं। केतली तो हो जाएगा, टोस्टर भी हो जाएगा, इलेक्ट्रिक आयरन, फ्लैट आयरन भी हो जाएगा, लेकिन जो इलेक्ट्रिक घंटी होती है ये नहीं होगा, ठीक है। इलेक्ट्रिक जो घंटी होती है ये नहीं होता क्योंकि इसमें मोटर लगा होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वोल्ट मीटर एक ऐसा यंत्र है जो कि उपस्थिति का पता लगाता है, तो किसका लगाता है? विभवांतर का, ठीक है। वोल्ट मीटर एक ऐसा यंत्र है जो विभवांतर की उपस्थिति का पता लगाता है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा? डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? रासायनिक ऊर्जा की बात किया है, विद्युत में परिवर्तित करता है, तो सेल हो जाएगा। कौन सा होगा इसका? सेल हो जाएगा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन है कि विद्युत स्विचों को किस किसमें लगाया जाता है? ये भी क्वेश्चन इसके पहले अगर वीडियो देखे होंगे तो ये भी क्वेश्चन पढ़ चुके हैं, ठीक है। विद्युत स्विचों को किसमें लगाया जाता है? ये लाइव तार में लगाया जाता है। किसमें लगाया जाता है? विद्युत स्विच को किसमें लगाया जाता है? लाइव तार में लगाया जाता है। किसमें लगाया जाता है? लाइव तार में लगाया जाता है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। अब देखिए चाहे स्विच पूछे तो उसको भी लाइव तार में लगाया जाता है, कभी कभी फ्यूज भी पूछता है तो फ्यूज को भी लाइव तार में लगाया जाता है, ठीक है। चाहे विद्युत स्विच को पूछे चाहे फ्यूज को पूछे, ठीक है। फ्यूज भी पूछा है, फ्यूज को किसमें लगाया जाता है? इसको भी लाइव तार में लगाया जाता है। किसमें लगाया जाता है? लाइव तार में लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि एक परिशुद्ध एमीटर के प्रतिरोध का मान होना चाहिए। एक परिशुद्ध एमीटर के प्रतिरोध का मान होना चाहिए तो कितना होना चाहिए? बहुत निम्न होना चाहिए। कितना होना चाहिए? बहुत निम्न होना चाहिए। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी वाला सही हो जाए। विद्युत धारा को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो विद्युत धारा को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो पढ़ ही चुके हैं, एमीटर का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? एमीटर का प्रयोग किया जाता है। गैल्वेनोमीटर क्या बताता है? विद्युत धारा का पता लगाने में किया जाता है, ठीक है।
चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि सामान्यतः विद्युत तापन उपकरणों में प्रयोग किया जाता है। विद्युत तापन, देखिए यहाँ पर आ गए, विद्युत तापन उपकरणों में प्रयोग किया जाता है। तो क्या प्रयोग किया जाता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो क्या प्रयोग किया जाता है, अभी इसके बारे में पढ़ चुके हैं, नाइक्रोम, नाइक्रोम प्रयोग किया जाता है। क्या प्रयोग किया जाता है? नाइक्रोम प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि यदि एक फ्यूज का मान आठ एम्पियर दिया है, ऐसे लिखा है, आठ ही लिखा है, ठीक है, तो इसका क्या मतलब होगा? तब इसको हम क्या बोलेंगे कि देखिए धारा आठ एम्पियर से अधिक होने पर फ्यूज पिघल जाएगा। इसका क्या मतलब होता है? अगर आठ ही लिखा है, एक फ्यूज का मान आठ एम्पियर है, तो हम कहेंगे कि धारा अगर आठ एम्पियर से अधिक होगा तो फ्यूज क्या होगा? पिघल जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही है? इसका सी वाला सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि टंगस्टन का उपयोग विद्युत बल्ब में क्यों किया जाता है? आपको बताना टंगस्टन का उपयोग विद्युत बल्ब में क्यों किया जाता है, क्यों किया जाता है। अब इसके बारे में पढ़ चुके हैं, इसका उच्च गलनांक होता है, इसका जो गलनांक होता है काफ़ी उच्च होता है, इसीलिए विद्युत बल्ब में इसका प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत के तापीय प्रभाव के व्यवहारिक अनुप्रयोग पर आधारित नहीं है? अब देखिए आयरन भी होता है, केतली भी होता है, टोस्टर भी होता है, लेकिन इलेक्ट्रिक घंटी नहीं होता है। ये क्वेश्चन पहले भी पढ़ चुके हैं, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है और ये लास्ट क्वेश्चन है, देखिए किसी वस्तु पर विद्युत आवेश की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो किसका प्रयोग किया जाता है? इसमें पूछा है किसी वस्तु पर विद्युत आवेश की उपस्थिति, ध्यान दीजिए विद्युत आवेश की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो किसका प्रयोग किया जाता है? इलेक्ट्रोस्कोप बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है? इलेक्ट्रोस्कोप बोला जाता है। एक इसको इस क्या करता है? विद्युत आवेश की उपस्थिति का पता लगाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।